हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CONSTANCE Mind में। मैं हूं दीपक एंड आज की ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और बात होगी यहाँ पर Research proposal की। ठीक है, Research proposal की यहाँ पर हम बात करेंगे। जब आप PhD में एंट्रेंस करा देने के लिए, एडमिशन लेने के लिए मन बनाते हैं, तभी से आपके दिमाग में ये ख्याल आ जाता है कि Research proposal हम किस तरह से देंगे। बड़ा आसान है, यूजीसी ने इसका पोर्टल भी दिया है, बट हमको प्रोसेस पता नहीं होता है तो हम नहीं जान पाते हैं। वही हम आपको आज बताएंगे। देखिए, Research proposal से बनाने से पहले आपको एक चीज़ें और चाहिए होती हैं, क्या कि आपका जो Research topic है वो क्या होगा। आप अपने आसपास की चीज़ों को देख के आप अपने टॉपिक से रिलेट कर सकते हैं और फिर आप अपना एक Research topic बना सकते हैं। हालांकि मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे कि कुछ Research proposal है तो किस तरह से बना है। Sodhganga सर्च कीजिए, उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो ये Sodhgangotri है। Sodhganga जो है वो थीसिस के लिए होता है। जो थीसिस सबमिट होती हैं वो यहाँ पर होती हैं कि आपको थीसिस किस तरह, मतलब आप PhD करेंगे थीसिस आप लिखेंगे ना, तो आप किस तरह से लिखेंगे, अगर उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए तो ये Sodhganga है। और Sodhgangotri जो है ये Research proposal के लिए है। तो आप Sodhgangotri को ओपन कीजिए, या फिर अगर आप Sodhgangotri ना खोल पाएँ तो आप Sodhganga को ही ओपन कर लीजिएगा। जब आप Sodhganga को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप डाउन जाइए, नीचे जाएंगे तो आपको यहीं पर ऑप्शन मिल जाएगा किसका, Sodhgangotri का। ठीक है, Sodhgangotri, ये सेक्शन आपका जो है ये Sodhgangotri है। इस पर आप जाएंगे तो आपका ये Sodhgangotri देखिए ओपन हो गया। जब आप इस साइट पे आएंगे, Sodhgangotri ये ओपन हो गया आपका। अब यहाँ पर आपको अपने सब्जेक्ट को सर्च करना है। ठीक है, आप सर्च सेक्शन पे भी जाके देख सकते हैं, अदरवाइज आप देख सकते हैं कितने यहाँ पर जो ये सर्च सेक्शन है, यहाँ पर बहुत अच्छा सर्च सेक्शन बनाया गया है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। अदरवाइज आप ऊपर यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। ठीक है, सब्जेक्ट डाल के आप सर्च कर लीजिए। अदरवाइज आपको देख लीजिए यहाँ पर बताया गया है कि किस यूनिवर्सिटी से कितने synopsis अपलोडेड हैं। जैसे कि टोटल 8571 अपलोडेड है ना। अब यहाँ पर सभी यूनिवर्सिटी के नाम दिए गए हैं कि कहाँ से कितने synopsis अपलोडेड हैं। आपको अपने सब्जेक्ट का तब तक चेक करना है जब तक कि नहीं मिल जाता है। ठीक है, किसी यूनिवर्सिटी में हो सकता है एक ही दो synopsis अपलोडेड हो। ठीक है, लेकिन आप अपने सब्जेक्ट को सर्च कर लीजिए, वो ज़्यादा बेटर होगा। तो हम यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर डालते हैं। मान लीजिए कोई, जैसे कि एजुकेशन का भी कमेंट आया था, इन्वायरमेंट का भी, जूलॉजी का भी आया था, होम साइंस से बहुत सारे कमेंट आए थे, तो हम जूलॉजी सर्च कर लेते हैं। जूलॉजी, ठीक है, जूलॉजी सर्च करेंगे। जूलॉजी आप इसमें अगर देखना चाहते हैं सर्च मार दीजिए। अब उसके बाद ये जूलॉजी ओपन हो गया, कुछ नहीं करना है आपको, ये जूलॉजी ओपन हो गया है। और ये जो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, department zoology, department of zoology, ये आप एक मान लीजिए पहले पे क्लिक करते हैं हम, ठीक है, पहला क्लिक कर दिए। अब यहाँ पर ये पहला जो हमने क्लिक किया था वो कहाँ का था, तो ये दिया हुआ है डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी, ठीक है। और यहाँ पर जो रिसेंट सबमिशन है वो भी आपको दिख रहा है, ठीक है। तो जो भी इसमें से आपको देखना है वो आप देख सकते हैं। मान लीजिए और नीचे वाला भी हम देख सकते हैं, नीचे वाला देख लेते हैं काठो ये, तो इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर देखिए प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, ये है we normal south Gujarat university. इसके फॉर्म भी चल रहे हैं, अभी भरे जा रहे हैं, तो इसी को देख लेते हैं। ये हमने खोल लिया। अब ये देखिए यहाँ पर डिटेल्स लिखा गया है, टाइटल क्या है, उसके बाद कीवर्ड्स, आप इसी कीवर्ड्स को सर्च कर सकते हैं। फिर रिसर्चर कौन है, गाइड कौन है, registration date, abstract, language, appears in department. उसके बाद जो टाइटल्स पीडीएफ है वो अपन दिया है, synopsis पीडीएफ अपन दिया है। तो आप देख सकते हैं जो आप ओपन करना चाहें। तो मान लीजिए हम synopsis को देखेंगे, देखिए synopsis डाउनलोड हो गया, ओपन करते हैं, कैसे बनाया गया है आपको समझ में आ जाएगा। ये इंट्रोडक्शन है, ठीक है, लेकिन टाइटल का प्लेज अलग है, ठीक है, उसका भी देख लेते हैं। ये आपका इंट्रोडक्शन है, फिर इसमें इंट्रोडक्शन के बाद aim of the present studies, aim यहाँ पर दिया गया है। फिर मेथोडोलॉजी बहुत ज़रूरी होती है, इसमें मेथोडोलॉजी में सैंपल दिए हैं, टूल्स दिया गया, प्रोसीजर बताया गया है। फिर आपका limitations and experience of the investigators, result and discussion दे दिया गया। फिर लास्ट में आपका जो है बहुत ज़्यादा लंबा synopsis है नहीं, synopsis आपको मैक्सिमम 25 वर्ड्स में बनाने होते हैं, 2500 वर्ड्स, सॉरी 2500 वर्ड्स में बनाने होते हैं। लास्ट में कंक्लूजन, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने अपना जो है रेफरेंस नहीं दिया, अगर कहीं से कुछ लिया है तो रेफरेंस देना चाहिए, रेफरेंस दीजिए। एंड टेबल भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं पहले, जैसे कि इनका टाइटल भी देख लेते हैं। ये आप लोगों की जानकारी के लिए हम बता रहे हैं, बाकी आप अपने अपने सब्जेक्ट्स को यहाँ पर आके देख लें। बहुत सारे आप कमेंट कर रहे थे कि Research proposal कैसे बनाना बताइए, तो लिख के तो नहीं बताया जा सकता, ठीक है। देखिए इस तरह से आपको क्या बनाना है, टाइटल बनाना है, यही आपका टाइटल है और इसको आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं। यही एक पेज का टाइटल है, उसी के आगे लगेगा। और अपने synopsis को आप बहुत अच्छा भी बना सकते हैं, कम अच्छा भी बना सकते हैं, जिस तरह आप बनाना चाहे बना दीजिए। अब यहाँ पर ये हमने बात कर लिया, कुछ और डिपार्टमेंट्स अगर देखना चाहते हैं तो आप यहीं पर सर्च करके देख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए इन्वायरमेंट बहुत सरल है, उसको देख लेते हैं, इन्वायरमेंट। अब इन्वायरमेंट साइंस के खुल गया, ठीक है। अब यहाँ पर इशू डेट दिया है, टाइटल्स दिया है एंड रिसर्च दिया है, गाइड्स दिया है, सभी का आप यहाँ से जाके देख सकते हैं। अगर यहाँ से देखिए नेक्स्ट करके भी बहुत आप देख सकते हैं।
हमने नेक्स्ट कर दिया एंड उसके बाद कुछ आपको यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग के बारे में है, ठीक है, ये global warming and its sociological impact on climate of India. तो इसको ओपन करते हैं, हाँ ये वाला ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। तो ये देखिए, ये आपका आ गया। अब आपको यहाँ से टाइटल्स देखना है, फिर इंट्रोडक्शन देखना है। देखिए टॉपिक्स, ऑब्जेक्टिव्स, हाइपोथेसिस, मेथोडोलॉजी, मतलब वर्क प्लान क्या होता है वो, रेफरेंस बाद में, कुछ लगभग 7 टॉपिक हैं ये इस तरह से। और आप टॉपिक यहीं से चूज भी कर लीजिएगा, आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिलेंगे, ठीक है। तो जो हमारी वीडियो थी वो इसी से संबंधित थी कि आप किस तरह से अपने टॉपिक को चूज करें। आप यहाँ पे आइए, चूज कीजिए टॉपिक, और आप यहाँ से एक आध research proposal जो है उसको डाउनलोड करके उसका बढ़िया से एनालिसिस कीजिए और उसके बाद research proposal आप अपना बनाइए, ठीक है। आप हर जगह से कलेक्ट करके चीज़ें निकाल सकते हैं, लेकिन जो भी चीज़ें आप बनाएं वो आपको पता होना चाहिए कि आपने क्या बनाया, क्योंकि research proposal से ही क्वेश्चंस इंटरव्यू में पूछे जाते हैं अधिकतर। इंटरव्यू जो होता है PhD का, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपकी बॉडी लैंग्वेज, सोचने समझने की क्षमता है, और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर देखी जाती है कि क्या रिसर्च, आपके पास रिसर्च की एबिलिटी है, तो वो एबिलिटी आपके research proposal से ही आंकी जाएगी, इसी से क्वेश्चंस होंगे। Research proposal अच्छा रखें, हर चीज़ जो अभी आप इसमें लिखेंगे उसका रेफरेंस नीचे दें, हाइपोथेसिस पे ज़्यादा ध्यान दिया कीजिए, ठीक है। तो उम्मीद है कुछ समझा पाए होंगे। आप इस साइट पर जाके बाकी चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।